हेलो एवरीवन, आज हम Indian political thought के कुछ previous year questions और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। ऐसे क्वेश्चन जो आने वाले समय में NTA paper 2 political science में पूछ सकता है। ये क्वेश्चंस दोनों ही मीडियम में हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए for all the daily political science video updates. और अगर आपको चैनल के Telegram group से जुड़ना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां जाकर आप चैनल से जुड़ सकते हैं। सारे क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करिएगा और आप जो भी स्कोर करते हैं कमेंट में ज़रूर मेंशन करिएगा। ये मेरे बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है। हम चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन है, according to Dharmashastra how many elements of the state are there? धर्मशास्त्र के अनुसार राज्य के कितने तत्व होते हैं? ए एट या सिक्स या सेवन या नाइन। वीडियो को पॉज किया करिए और अपने आंसर्स आप लिखा करिए, जिससे कि आप लास्ट में देख सकें कि आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर करेक्ट किए हैं। अब बताइए कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। ये आपसे धर्मशास्त्र के अकॉर्डिंग पूछ रहा है कि राज्य के कितने एलिमेंट इसमें मेंशन हैं। देखिए, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, सेवन एलिमेंट स्टेट के धर्मशास्त्र में मेंशन है। धर्मशास्त्र में जो राज्य की कल्पना की गई थी, इमेजिनेशन जो स्टेट की थी, उसमें बताया गया था कि राज्य के सात पार्ट होने चाहिए और ये सात पार्ट्स उतने ही ज़रूरी हैं जितने कि एक मानव शरीर के लिए उसके अंग। जैसे बॉडी पार्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है एक ह्यूमन की बॉडी को कंप्लीट करने के लिए, बिल्कुल उसी तरह से स्टेट को कंप्लीट करने के लिए इन सेवन एलिमेंट्स की ज़रूरत है। अब वो कौन-कौन से एलिमेंट हैं? देखिए, स्वामी, अमात्य, दुर्ग, कोष, दंड, मित्र और लास्ट में राष्ट्र। इंग्लिश में है king, minister, fort, treasury, punishment, allies, nation. ये सेवन एलिमेंट स्टेट के लिए इंपॉर्टेंट है अकॉर्डिंग टू धर्मशास्त्र। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सेकेंड क्वेश्चन है, according to whom state was born to end the state of fisheries justice? किसके अनुसार राज्य की उत्पत्ति मत्स्य न्याय की अवस्था को समाप्त करने के लिए हुई? A Manu, B Kautilya, C Gautam Buddha, D Agnasutta. अब आप इसका आंसर बताइए कि ये बात, ये स्टेटमेंट किसने दिया था, ये कहाँ पर मेंशन है?
ए बी सी डी में से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। कौटिल्य ने कहा कि राज्य की उत्पत्ति मत्स्य न्याय की अवस्था को समाप्त करने के लिए हुई। मत्स्य न्याय क्या है? ये लॉ ऑफ फिश है। ये ऐसी व्यवस्था जैसे कि समुद्र में देखिए तो जो बड़ी मछली होती है वो छोटी मछली को खा लेती है, बिल्कुल वैसे ही राज्य में एक मत्स्य न्याय की व्यवस्था बनी हुई है जिसमें कि एक शक्तिशाली मानव दुर्बल मानव को परेशान करता है। जो स्ट्रांग पीपल स्टेट में होते हैं वो जो वीक पीपल हैं उनको बहुत ज़्यादा ट्रबल में डाल देते हैं, उनका उत्पीड़न करते हैं। इसलिए इन्होंने कहा कि स्टेट की उत्पत्ति बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है इस अवस्था को खत्म करने के लिए। स्टेट से क्या होगा और स्टेट बना कैसे था कौटिल्य के अकॉर्डिंग? कौटिल्य के अकॉर्डिंग स्टेट समझौते से बना था। एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ था लोगों में, जो पीपल थे समाज में, जनता में एक समझौता किया गया था और जिसमें कि मनु को उन्होंने अपना राजा बनाया था। बदले में क्या था कि जनता राजा को कर दे दिया करेगी। ये समझौता दोनों के बीच में हुआ था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। थर्ड क्वेश्चन है, कौन सा कथन सही है? विच स्टेटमेंट इज करेक्ट? दो स्टेटमेंट आपको दिए गए हैं, आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। फर्स्ट स्टेटमेंट है Agganna Sutta is twenty seven sutta of Digha Nikaya. Agganna Sutta 27 सूत्र दीघ निकाय है। सेकंड है Mahatma Buddha did not talk about gender equality. Mahatma Buddha ने लैंगिक समानता की बात कभी नहीं की। बताइए कि इन दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है? केवल फर्स्ट सही है या केवल सेकंड सही है या दोनों ही स्टेटमेंट सही है या फिर एक भी स्टेटमेंट सही नहीं है? इसका आंसर क्या होगा? देखिए सबसे पहले आप स्टेटमेंट फर्स्ट देखिए, ये क्या कह रहा है। स्टेटमेंट फर्स्ट कह रहा है कि अगना सूत्ता ट्वेंटी सेवेंथ सूत्र दीघ निकाय है। अगर आपने अगना सूत्ता के बारे में पढ़ा होगा और इसके पहले भी मैंने इस पर क्वेश्चंस कराए हुए हैं, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। अगना सूत्ता ट्वेंटी सेवंथ सूत्र है दीघ निकाय में। दीघ निकाय में टोटल कितने सूत्र हैं? चौंतीस सूत्र का वो एक कलेक्शन है। ये बौद्ध धर्म की एक बुक है, उनकी जो पिटक थी उसका ये हिस्सा है अगना सूत्ता। अब सेकेंड स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि महात्मा बुद्ध ने लैंगिक समानता की बात कभी नहीं की। ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। महात्मा बुद्ध तो बिल्कुल सोशल इक्वालिटी और जेंडर इक्वालिटी के पक्ष में थे। उनका जो बातें थी उनकी वो मोस्टली इसी पर बेस्ड होती थी। वो जेंडर इक्वालिटी को बहुत इंपॉर्टेंस देते थे। बल्कि उन्होंने क्रिटिसाइज किसको किया था? वर्णा सिस्टम को, जो वर्ण व्यवस्था थी उसको उन्होंने क्रिटिसाइज किया था, लेकिन जेंडर इक्वालिटी को उन्होंने बल्कि उसका बढ़ावा दिया था। तो अब इसका आंसर क्या हो जाएगा? Only first statement is correct. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। फोर्थ क्वेश्चन है, in which year Hind Swaraj was published? Hind Swaraj किस वर्ष में प्रकाशित हुआ था? A 1905, B 1909, C 1938, D 1909। A B C D में से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? ए बी सी डी में से हिंद स्वराज किस वर्ष में प्रकाशित हुई थी, कब पब्लिश हुई ये बताइए हिंद स्वराज। देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। दो बार देखिए यहाँ पर 1909 मेंशन हो गया है, कोई बात नहीं, इसका करेक्ट आंसर है 1909। साउथ अफ्रीका में ये पब्लिश हुई थी। इसमें गांधी जी ने मॉडर्न सिविलाइजेशन को क्रिटिसाइज किया था और रेलवेज, डॉक्टर्स और एडवोकेट्स को भी इस बुक में महात्मा गांधी जी ने क्रिटिसाइज किया। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, who gave importance to Swaraj before social reform? सामाजिक सुधार से पहले स्वराज को किसने महत्व दिया? A Aurobindo Ghosh, B Gandhi ji, C J B Kripalani, D Khudiram Bose. बताइए कि सामाजिक सुधार से पहले स्वराज को किसने इंपॉर्टेंस इनमें से दिया था, किसने दी थी बताइए। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, अरविंदो घोष ने सामाजिक सुधार से पहले स्वराज को इंपॉर्टेंस दी। क्यों? क्या इनके लिए सामाजिक सुधार इतना इंपॉर्टेंट नहीं था? पर इनके लिए सबसे पहले स्वराज इंपॉर्टेंट था। ये जो नरमपंथी लोग थे उनके विरोधी बन गए थे, जो मॉडरेट्स पीपल थे, जो स्वराज के बारे में सोचते तक नहीं थे। इनफैक्ट इन्होंने तो कांग्रेस को भी क्रिटिसाइज किया था, सिर्फ इस वजह से कि वो तो स्वराज का बिल्कुल सोचते ही नहीं थे। इसीलिए अरविंदो घोष ने सबसे पहले स्वराज को इम्पोर्टेंस दी, सामाजिक सुधार से भी पहले। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, what is Gandhi ji called? Gandhi ji को क्या कहा जाता है? ए पूंजीवादी, बी समाजवादी, सी साम्यवादी या डी दार्शनिक अराजकतावादी। कैपिटलिस्ट हैं या फिर सोशलिस्ट हैं या कम्युनिस्ट या फिर philosophical anarchist. A B C D में से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, दार्शनिक अराजकतावादी। ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, पूछा जा चुका है और पूछा जा भी सकता है। फिलोसफिकल एनार्किस्ट गांधी जी को कहा जाता है। जो इनका गांधीवाद दर्शन था वो इसी पर जोर देता था। ये इन्होंने ऐसा, ये ऐसा क्यों, मतलब इन्होंने ये, इनको ये क्यों कहा जाता था? क्योंकि इनका मानना था कि जो सत्याग्रही और जो नॉन वायलेंस पर्सन्स हैं उनको स्टेट की क्या ज़रूरत। एनार्किस्ट वही है ना जहाँ पर नो गवर्नमेंट हो, जहाँ पर स्टेट की ज़रूरत ना पड़ती हो। तो सेम गांधी जी भी स्टेट के अगेंस्ट थे। ये स्टेट को मानते थे कि ये वायलेंस फैलाता है, हिंसा फैलाता है और एक आइडियल सिस्टम में स्टेट की कोई ज़रूरत नहीं होती। एक आदर्श व्यवस्था को चलाने के लिए हमें राज्य की ज़रूरत नहीं है। अगर उस स्टेट में लोग नॉन वायलेंस को फॉलो कर रहे हैं, सत्याग्रह को फॉलो कर रहे हैं, एक मोरल मैन है, तो वहाँ पर स्टेट की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये गांधी जी के स्टेटमेंट्स हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, according to whom politics means public policy और public welfare, not a struggle for power. किसके अनुसार राजनीति का आशय लोकनीति या लोक कल्याण है, शक्ति के लिए संघर्ष नहीं? A B R Ambedkar, B Gandhi ji, C Rash Behari Bose, D Bal Gangadhar Tilak. बताइए इसका आंसर क्या होगा? पॉलिटिक्स का ये मतलब किसने दिया था कि ये लोकनीति और लोक कल्याण का विषय है, ना कि इसमें शक्ति के लिए कोई संघर्ष हो कि हमें पावर अटेन करनी है, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर पब्लिक पॉलिसी और पब्लिक वेलफेयर की बात होनी चाहिए। देखिए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, गांधी जी ने राजनीति का ये मतलब दिया था। गांधी जी विकेंद्रीकृत शासन के सपोर्टर थे, डिसेंट्रलाइजेशन रूल को इन्होंने बहुत सपोर्ट किया था। इन्हीं की वजह से तो आज पंचायती राज सिस्टम जो हम देख रहे हैं वो इनके ही विचार का एक रिजल्ट है, एक परिणाम है। ये गांव को मेन यूनिट मानते थे, एक केंद्र जो गांव में होता है, गांव को ये एक केंद्र के रूप में देखते थे कि सारी जो, अ, व्यवस्थाएं हैं वो गांव से शुरू होनी चाहिए। करेक्ट। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
एट्थ क्वेश्चन है, arrange these books in chronological order by V D Savarkar. इन पुस्तकों को कालानुक्रमिक क्रम में वी डी सावरकर की ये किताब है, आपको इनको अरेंज करना है ईयर वाइज की सबसे पहले कौन सी बुक लिखी गई, उसके बाद कौन सी बुक लिखी गई। देखिए हिंदू पद पातशाही इनकी इंपॉर्टेंट बुक है, हिंदू राष्ट्र दर्शन ये भी वी डी सावरकर की, इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 और हिंदुत्व। चार बुक आपको दी हुई हैं, आपको इनको ईयर वाइज लगाना है कि सबसे पहले कौन सी बुक पब्लिश हुई, उसके बाद कौन सी बुक पब्लिश हुई। ए बी सी डी में से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आप इनको ईयर वाइज लगाइए तभी आप इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दे सकते हैं अगर आपको इनका ईयर याद होगा कि हिंदुत्व किस साल पब्लिश हुई, इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कब पब्लिश हुई, हिंदू राष्ट्र दर्शन कब हुई, हिंदू पद पातशाही कब हुई। पब्लिशिंग ईयर इक्वली इंपॉर्टेंट है, अगर आपको ऑथर एंड बुक पता है तो इंपॉर्टेंट बुक्स का आपको पब्लिशिंग ईयर भी आना चाहिए। अगर ऐसे अरेंज करने के लिए एग्जाम में आ गया तब तो मुश्किल हो जाएगी, इसलिए आप पब्लिशिंग ईयर के साथ बुक को पढ़ा करिए ये पब्लिश किस साल हुई थी। सारी बुक्स नहीं, बस इंपॉर्टेंट बुक्स। देखिए सबसे पहले हिंदू पद पातशाही ये कब पब्लिश हुई थी? ये पब्लिश हुई थी 1925 को। फिर है हिंदू राष्ट्र दर्शन, ये कब पब्लिश हुई? 1949 को। The Indian war of independence 1857, ये बुक वी डी सावरकर जी ने लिखी और ये पब्लिश हुई 1909 में। लास्ट है हिंदुत्व, इनकी इम्पॉर्टेंट बुक है और बहुत बार पूछी जा चुकी है और पूछी जा भी सकती है। ये 1923 में पब्लिश हुई थी। अब ईयर वाइज सबसे पहले कौन सी बुक पब्लिश हुई है? इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857, 1909 में सबसे पहले थर्ड ऑप्शन आएगा। उसके बाद कौन सी बुक पब्लिश हुई है? उसके बाद पब्लिश हुई सबसे पहले ये, फिर हिंदुत्व पब्लिश हुई 1923 में, और फिर हिंदू पद पातशाही पब्लिश हुई 1925 में, और लास्ट में हिंदू राष्ट्र दर्शन 1949 में। यानी इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Third, fourth, first, second. B option बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिसने भी बी लगाया उसका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नाइन्थ क्वेश्चन है, who are the supporters of power separation? शक्ति पृथक्करण के समर्थक कौन हैं? A V D Savarkar, B Ambedkar, C J P Narayan, D Ram Manohar Lohia. देखिए सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं और न्यूली सिलेबस पर बेस्ड हैं। आपके एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आ सकता है और ऐसे ही क्वेश्चन सब बन रहे हैं एग्जाम में, इसलिए आप सारे क्वेश्चंस लगाइए। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा एग्जाम में आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं।
बताइए कि इसका आंसर क्या हो। पावर सेपरेशन को किसने इंपॉर्टेंस दी, कौन इसको सपोर्ट करता था? देखिए इसका करेक्ट आंसर है option B, B R Ambedkar शक्ति पृथक्करण के समर्थक थे। ये ऐसी शासन प्रणाली को सपोर्ट करते थे जिसमें कि पावर्स डिवाइड रहें, सेंट्रलाइज नहीं, पावर डिवाइड हो, जिसमें कि लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जो जुडिशरी है, ये इनकी जो पावर है वो एक जगह ना नियंत्रित हो, ये पावर इनकी जो है बटी हो, विभाजन हो इनकी शक्तियों का। क्योंकि इनका मानना था कि अगर राजनीति में शक्ति केंद्रित हो गई तो वहाँ राज्य में तानाशाही रहेगी, इसीलिए इन्होंने कहा कि शक्ति पृथक्करण किसी भी राज्य के लिए अच्छा होता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। टेंथ क्वेश्चन है, who adopted Buddhism at the end of his life? किसने अपने जीवन के अंतिम समय बौद्ध धर्म अपनाया? A M N Roy, B Rabindranath Tagore, C Ambedkar, D J P Narayan. बताइए इसका आंसर क्या होगा। बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है ये कि किस थिंकर ने अपने लाइफ की आखिरी मोमेंट पर बुद्धिज्म को अपना लिया था, बौद्ध धर्म को अपना लिया था। क्या एम एन रॉय या फिर टैगोर जी या फिर अंबेडकर जी या जे पी नारायण थे? इसका आंसर क्या होगा? देखिए इसका करेक्ट आंसर है option C, B R Ambedkar. देखिए जिनको ये पहले से पता था बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं पता था वो भी जान लें कि बी आर अंबेडकर जी, ये तो हम जानते हैं कि ये अनटचेबल को बहुत सपोर्ट करते थे, ये हिंदू धर्म के थे, पर अब यहाँ पर क्या है कि इन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया था। इसके पीछे कारण क्या था कि इन्होंने बुद्धिज्म को अपना लिया था? इनको लगता था कि जो हिंदू में जो सिस्टम है ये बहुत गलत है कि ब्राह्मण सबसे ऊपर हैं और शूद्र को इतना हीनता से देखा जाता है, उनको गलत तरीके से ट्रीट किया जाता है, उनको मंदिरों में और कुएं में पानी लेने से रोका जाता है, उनके साथ एक भेदभाव समाज में किया जाता है। ये सिर्फ हिंदू धर्म है, इसीलिए ये खुद भी ये हिंदू थे, फिर भी ये हिंदू धर्म के बिल्कुल खिलाफ हो गए थे। और इन्होंने कहा था कि मैं हिंदू धर्म में पैदा ज़रूर हुआ हूँ, पर मैं इस धर्म में मरूंगा नहीं। इसी वजह से इन्होंने लगभग 3 लाख दलितों के साथ बौद्ध धर्म को अपना लिया था। कब? 1956 में। ह्यूज अमाउंट ऑफ वहाँ पे शूद्रास लोग थे और मिलकर के सबने बौद्ध धर्म को अपना लिया, अपना धर्म परिवर्तन कर लिया। बी आर अंबेडकर की एक बुक भी है, बुद्धा एंड इट्स धर्म। अब इन्होंने जब बौद्ध धर्म को अपनाया था तब अक्टूबर में अपनाया था 1956 में, और इनकी मृत्यु कब हुई थी? दिसंबर 1956 में। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
इलेवेंथ क्वेश्चन है, when was JP Narayan's work why socialism published? JP Narayan की रचना समाजवाद क्यों कब प्रकाशित हुई? A 1932, B 1934, C 1936, D 1942। JP Narayan की ये इंपॉर्टेंट वर्क है वाई सोशलिज्म। ये तो सबको पता होगा, मोस्टली लोगों को पता होगा कि वाई सोशलिज्म किसकी रचना है, ये जेपी नारायण की रचना है। पर ये पब्लिश कब हुई आपसे यहाँ पर ये पूछ रहा है। इसलिए देखिए आप क्वेश्चन सारे लगाया करिए, क्योंकि अगर आपको कुछ नहीं भी आता होगा तब आप अगर क्वेश्चन लगाएंगे तो आपको वो आ जाएगा, वो कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। इसलिए आप क्वेश्चंस लगाया करिए। अब यहाँ पर आपको ईयर बताना है कि वाई सोशलिज्म का प्रकाशित हुई थी। ए बी सी डी में से करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। 1936 में जेपी नारायण की रचना समाजवाद क्यों प्रकाशित हुई थी। ये सामाजिक अर्थव्यवस्था पर आधारित इनकी रचना थी। और इनकी एक और रचना है जो सोशलिज्म पर थी। इन्होंने एक लेख लिखा था एक तरह से, जिसका नाम था माय पिक्चर ऑफ सोशलिज्म 1949 में। इनकी अदर जो बुक्स हैं वो थी prison diary, towards total revolution, socialism, Sarvodaya and democracy. Samajwad, Sarvodaya और लोकतंत्र, ये भी जेपी नारायण का इम्पॉर्टेंट वर्क है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ट्वेल्थ क्वेश्चन में आपको असर्शन दिए हुए हैं और रीजन दिया हुआ है, स्टेटमेंट है और रीजन है। आपको बताना है कि इसमें से स्टेटमेंट और रीजन दोनों सही हैं और रीजन सही एक्सप्लेन कर रहा है स्टेटमेंट को, या फिर स्टेटमेंट रीजन दोनों सही है पर रीजन सही एक्सप्लेन नहीं कर रहा है स्टेटमेंट को, या फिर स्टेटमेंट सही है रीजन गलत है, या रीजन सही है स्टेटमेंट गलत है। पहले हम देखते हैं कि स्टेटमेंट है क्या। M N Roy wrote future of Indian politics in 1918। M N Roy ने फ्यूचर ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स की रचना 1918 में की। अब रीजन क्या है? In this book it was said that revolution will be made in India by including all the farmers. इस पुस्तक में कहा कि भारत में सर्वहारा किसानों को सम्मिलित करके क्रांति की जाएगी। अब बताइए कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा ए बी सी डी में से। Future of Indian politics M N Roy की क्या 1918 में पब्लिश हुई थी, और क्या इस बुक में ये बात कही गई थी कि जो रेवोल्यूशन है वो सारे फार्मर्स को मिला करके भारत में किया जाएगा? बताइए इसका आंसर क्या होगा। देख लीजिए आप सारे ऑप्शंस देख लीजिए, स्टेटमेंट देख लीजिए और इसका करेक्ट आंसर लगाइए कि क्या है।
सबसे पहले हम स्टेटमेंट देखते हैं। स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि एम एन रॉय ने फ्यूचर ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स की रचना 1918 में की थी। यहाँ पर ये हाफ पोर्शन में स्टेटमेंट सही है कि future of Indian politics M N Roy की बुक है, लेकिन ये 1918 में पब्लिश नहीं हुई थी, ये उन्नीस सौ उनतीस में पब्लिश हुई थी। 1929 में future of Indian politics M N Roy की रचना पब्लिश हुई थी। यहाँ पर आप कंफ्यूज मत होइएगा, फ्यूचर ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स एक और बुक है जिसे एनी बेसेंट ने लिखा था, जो 1922 में पब्लिश हुई थी, 1922 में। पर यहाँ पर ये आपसे एम एन रॉय के बारे में पूछ रहा था, तो एम एन रॉय की भी बुक है फ्यूचर ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स, जो कि 1929 में पब्लिश हुई थी। तो ये स्टेटमेंट तो गलत है। अब रीज़न क्या है कि इस पुस्तक में कहा कि भारत में सर्वहारा किसानों को सम्मिलित करके क्रांति की जाएगी, ये बिल्कुल सही बात है। इसी बुक में एम एन रॉय ने ये बात कही थी, क्योंकि इनका मानना था कि अगर ये जो क्रांति है ये होगी तो उससे क्या होगा कि भारत में जो सामंतवादी अर्थव्यवस्था है वो धीरे-धीरे ख़त्म हो जाएगी, वो अपने एंड की तरफ चली जाएगी। पहले तो एम एन रॉय का खुद ही झुकाव साम्यवादी व्यवस्था की तरफ था, पर बाद में ये धीरे-धीरे समाजवाद की तरफ इनका झुकाव हो गया। अब इसका आंसर क्या हो जाएगा? A is false, R is true. Assertion गलत था, पर जो रीजन में स्टेटमेंट दिया हुआ है ये बिल्कुल सही है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। थर्टींथ क्वेश्चन है, which newspaper was started by Jawaharlal Nehru? Jawaharlal Nehru ने किस अखबार की शुरुआत की थी? A New India, B National Herald, C both A and B, या D neither A nor B. केवल न्यू इंडिया की शुरुआत की थी, नेशनल हेराल्ड की की थी, या दोनों ही अखबार न्यूज़, जो दोनों ही न्यूज़पेपर हैं ये जवाहरलाल नेहरू जी के हैं, या फिर एक भी नहीं है। बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। ये क्वेश्चन थोड़ा सा इजी होगा आपके लिए, क्योंकि इसके बारे में अक्सर हमने न्यूज़ में भी बहुत सुना है। ये आपको एक हिंट है। अब आप बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। ए बी सी डी में से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जवाहरलाल नेहरू जी के अखबार यहाँ पूछ रहा है कि उन्होंने किस अखबार की शुरुआत की थी। देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, नेशनल हेराल्ड। इस अखबार को जवाहरलाल नेहरू जी ने ही शुरुआत की थी। कब? 1938 में, 1938 में। और इस अखबार को पब्लिश किसने किया था? एसोसिएटेड जनरल लिमिटेड ने इस अखबार को पब्लिश किया था।
अब न्यू इंडिया किसका अखबार है? न्यू इंडिया अन्नी बेसंत का अखबार है। अच्छा, इस अखबार को जवाहरलाल नेहरू जी ने शुरू क्यों किया था? इसको शुरू करने के पीछे मकसद था, एक तरह से इसको जवाहरलाल नेहरू जी ने टूल की तरह इस्तेमाल किया था इंडिपेंडेंस के लिए, आज़ादी पाने के लिए इस अखबार को एक टूल की तरह इस्तेमाल जवाहरलाल नेहरू जी कर रहे थे। लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 1942 जब क्वाइट इंडिया मूवमेंट चल रहा था, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जो ब्रिटेन की सरकार थी उसने इस अखबार को बैन कर दिया था। ये इंग्लिश न्यूज़पेपर था जिसे जवाहरलाल नेहरू जी ने फाउंड किया था। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, Allama Iqbal went to attend the second round table conference in the year. Allama Iqbal किस वर्ष में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने गए थे? ए 1930 में, बी 1931 में, सी 1934 में या डी 1936 में। इसका आंसर क्या होगा? क्या 1930 में गए थे, 1931 में गए थे या 1934 में या 1936 में? अलामा इकबाल आपके सिलेबस में है, ये मोहम्मद इकबाल जी हैं, उनको अलामा इकबाल के नाम से भी जाना जाता है। अब यहाँ पर आपको ये बताना है कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में किस साल पार्टिसिपेट करने गए थे। ए बी सी डी में से करेक्ट आंसर क्या होगा बताइए। क्या 1930 में गए थे या 1931 में या 34 में या 36 में? आपके पास एनफ टाइम रहता है आंसर बताने के लिए। और ये तो ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपको, क्योंकि ईयर है, आप बहुत ज़्यादा इसमें सोच नहीं सकते। मिनिमम मैक्सिमम आपको 15 सेकेंड 30 सेकेंड लग सकता है, इससे ज़्यादा नहीं। ऐसे क्वेश्चन में इतना टाइम नहीं लगेगा कि आप सोचते ही रहें, क्योंकि ईयर है, डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि अलामा इकबाल किस वर्ष द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने गए थे। देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 1931, 1931 में अलामा इकबाल द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने गए थे। अच्छा, ये प्लेसमेंट के तौर पर गए थे। मौलाना मोहम्मद अली जौहर, इनको जाना था पर इनकी मृत्यु हो गई थी, उनकी डेथ हो गई थी। उनकी जगह पर अलामा मोहम्मद इकबाल एक मुस्लिम रिप्रेजेंटेटिव बनकर द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने गए थे। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
फिफ्टींथ क्वेश्चन भी उन्हीं से रिलेटेड है। When did Mohammad Iqbal received the title of Sir? Mohammad Iqbal को सर की उपाधि कब मिली? ए 1915 में, बी 1923 में, सी 1919 में या डी 1921 में। अब बताइए कि मोहम्मद इकबाल, सर मोहम्मद इकबाल कहते हैं ना इनको, पर आपसे यहाँ पूछ रहा है कि ये सर का टाइटल इनको किस साल दिया गया था, 1915 में या 23 या 19 या 21। मोहम्मद इकबाल जी आपके सिलेबस में हैं और ऐसे क्वेश्चंस उन पर बन सकते हैं और बन भी रहे हैं, इसलिए आपको अगर आप एक टॉपिक पढ़ रहे हैं तो आपको उसके बारे में एकदम अच्छे से पढ़ लेना चाहिए कि इसमें से एग्ज़ाम में क्या आएगा। सारा का सारा पढ़ना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप उन पर सारे आर्टिकल पढ़े जा रहे हैं, सारे एसेस पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं है। आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन क्या बन रहे हैं इस टॉपिक पर पहले से, उसके बेसिस पर आप ये सोचिए कि क्या बन सकता है और उसे ही पढ़िए, सिर्फ इम्पॉर्टेंट चीज़ों को। अब बताइए कि मोहम्मद इकबाल को सर की उपाधि कब मिली थी? ए बी सी डी में से करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए इसमें बिल्कुल करेक्ट आंसर है 1923। 1923 में मोहम्मद इकबाल को सर का टाइटल मिला था। किसने दिया था? किंग जॉर्ज फिफ्थ, ब्रिटेन के ये नाइटहुड की उपाधि सर दी जाती थी और इसे किंग जॉर्ज फिफ्थ ने दिया था। किस वजह से ये टाइटल मिलता था? ये कुछ ऐसे लोगों को मिलता था जिनके पास कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज या बहुत ज़्यादा अच्छी नॉलेज हुआ करती थी। सेम मोहम्मद इकबाल जी ये पोएट थे और इनकी लर्निंग और नॉलेज की वजह से ही इनको सर की उपाधि दी गई थी। जो आप सारे जहाँ से अच्छा सुनते हैं वो इन्हीं की लाइन्स हैं। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है, which of the following is are true regarding philosophy of Pandit Deendayal Upadhyay? Pandit Deendayal Upadhyay के दर्शन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? आपको बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट दीनदयाल उपाध्याय जी के बारे में सही है। फर्स्ट है, it is similar to philosophy of Gandhi ji, यह गांधी जी के दर्शन के समान है। Second, it advocate middle group between capitalism and socialism, यह पूंजीवाद और समाजवाद के बीच मध्य समूह की वकालत करता है। दोनों स्टेटमेंट में से बताइए कि कौन सा सही है, केवल फर्स्ट सही है या केवल सेकंड सही है या दोनों सही है या फिर एक भी स्टेटमेंट सही नहीं है। बहुत आसान क्वेश्चन है ये, आपसे दीनदयाल उपाध्याय की फर्स्ट स्टेटमेंट में तुलना कर रहा है गांधी जी के विचारों से, और दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि क्या ये पूंजीवाद और समाजवाद के बीच मध्य समूह की वकालत करते थे। बताइए इसका आंसर क्या होगा।
ए बी सी डी में से करेक्ट आंसर क्या होगा? देखिए, सबसे पहले आप स्टेटमेंट देखा करिए, फर्स्ट स्टेटमेंट देखिए, फिर सेकंड देखिए और सोचिए कि क्या दीनदयाल उपाध्याय जी के दर्शन में जो था वो गांधी जी के दर्शन के समान था, क्योंकि दोनों ही आपके सिलेबस में हैं, गांधी जी भी हैं और दीनदयाल उपाध्याय जी भी हैं। तो अगर आपने दोनों के बारे में पढ़ा होगा तब आप समझ जाएंगे कि क्या स्टेटमेंट फर्स्ट सही है और सेकंड स्टेटमेंट दीनदयाल उपाध्याय जी पर ही सेंटर्ड क्वेश्चन है। तो अगर आप दीनदयाल उपाध्याय जी के बारे में पढ़े होंगे तो आप इसका आंसर आसानी से कर सकते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट में गांधी जी के दर्शन के समान है क्या इनका दर्शन? ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। गांधी जी जैसे चाहते थे कि एक विकेंद्रीकरण हो, एक डिसेंट्रलाइजेशन हो स्टेट में, वैसे ही दीनदयाल उपाध्याय जी भी चाहते थे। ये चाहते थे कि जो एक सीढ़ी पूरी ऊपर से नीचे तक आती है ना, उसमें जो लास्ट पर्सन हो सीढ़ी का, उसकी भी ग्रोथ और डेवलपमेंट हो, उसका भी विकास हो और भारत में एक डिसेंट्रलाइज्ड पॉलिटी हो। और इन्होंने भी अपोज किया वेस्टर्न कैपिटलिस्ट सिस्टम का, यानी कि स्टेटमेंट फर्स्ट बिल्कुल सही है। अब सेकंड क्या है कि यह पूंजीवाद और समाजवाद के बीच मध्य समूह की वकालत करते हैं। यह स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। ये पूरी तरह से वेस्टर्न कैपिटलिस्ट के खिलाफ थे, पर एक बैलेंस की बात भी इन्होंने की थी कि पूंजीवाद और समाजवाद के बीच में अगर एक बैलेंस रहे, ना हम बहुत ज़्यादा पूंजीवाद की तरफ झुकें, ना बहुत ज़्यादा समाजवाद के बीच, एक दोनों के बीच में एक ग्रुप होना चाहिए। इसकी बात दीनदयाल उपाध्याय जी ने की थी। अब इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option C, both first and second statements are correct. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, who translated John Ruskin's Unto the Last in Gujarati version? John Ruskin की रचना अनटू द लास्ट का गुजराती अनुवाद किसने किया? ए रागिनी कोठारी ने, बी जी एन धवन ने, सी जे बी कृपलानी ने या डी गांधी जी ने। जॉन रस्किन की अनटू द लास्ट बुक है, ये आप सबको पता होगा, पर आपसे ये सवाल पूछ रहा है कि इसका गुजराती अनुवाद किसने किया था। असल में ये बुक इंग्लिश में जॉन रस्किन ने लिखा था, आपको पता ही है, वेस्टर्न थिंकर हैं तो इंग्लिश में ही लिखेंगे, तो इनकी ये बुक इंग्लिश लैंग्वेज में थी, पर इसको गुजराती में ट्रांसलेट किसने किया था ये बताइए आप।
कि ए बी सी डी में से करेक्ट आंसर क्या होगा। क्या रागिनी कोठारी ने किया, या जीवन धवन ने किया, या जे बी कृपलानी ने किया, या गांधी जी ने किया था? इसका आंसर क्या होगा? देखिए, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। महात्मा गांधी जी ने जॉन रस्किन की बुक अनटू द लास्ट का गुजराती वर्जन में उसका अनुवाद किया था। कब और टाइटल क्या था गांधी जी की उस बुक का नाम, जो उन्होंने जॉन रस्किन की अनटू द लास्ट का ट्रांसलेशन किया, उस बुक का टाइटल क्या रखा था? उस बुक का टाइटल था सर्वोदय। अब आपसे एग्जाम में यह भी आ सकता है कि सर्वोदय किसकी बुक है। अगर ये नहीं आया कि इसके गुजराती ट्रांसलेशन किसने किया है, तो डायरेक्टली वो पूछ सकता है कि सर्वोदय किसकी बुक है या किसकी रचना है, तो वहां पर महात्मा गांधी करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये, ये जो इनकी बुक है, ये ट्रांसलेशन की हुई बुक है रस्किन की अनटू द लास्ट की। और कब पब्लिश हुई सर्वोदय? 1908 में, 1908 में, अ, गांधी जी की बुक सर्वोदय, जो कि इसका ट्रांसलेशन था, वो पब्लिश हुई थी। करेक्ट। देखिए, आज क्वेश्चंस इतने ही थे। अगर आपको क्वेश्चन सीरीज अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करिएगा, आपने जो भी स्कोर गेट किया उसे कमेंट में ज़रूर मेंशन करिएगा। और अगर आपको कोई डाउट है तो भी आप कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको कहाँ पर क्या डाउट है। और इस वीडियो को अपने उन सारे फ्रेंड्स शेयर करिए जो UGC NET political science की तैयारी कर रहे हैं, जिससे कि सबकी हेल्प हो सके। जितना ज़्यादा आप वीडियो को शेयर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट कनेक्ट होंगे और सबके एग्ज़ाम के लिए ये हेल्पफुल वीडियो सीरीज़ चल रही है, इसलिए आप इसे शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आपने इसके पहले political theory, public administration, international relations, western political thought, Indian political thought के प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं, जा करके आप चैनल की प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस देखिए, सारे क्वेश्चंस लगाइए। जितने ज़्यादा आप क्वेश्चन एग्जाम के लिए लगाएंगे उतने ज़्यादा अच्छी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। सारे क्वेश्चंस बिल्कुल नए हैं और एग्जाम में इनकी आने की प्रोबेबिलिटी भी बहुत ज़्यादा है, इसलिए आप सारे क्वेश्चंस ज़रूर लगाइए। जाकर के चैनल की प्लेलिस्ट देखिए, उसमें हर यूनिट से क्वेश्चन है, इसलिए जो भी इंपॉर्टेंट यूनिट्स हैं उनके इतने सारे क्वेश्चंस अवेलेबल हैं, आप जा करके सारे क्वेश्चंस ज़रूर लगाइए और आपने जो भी स्कोर गेट किया उसे कमेंट में ज़रूर मेंशन करिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए for all the daily political science video updates. बगल में बेल आइकन दिया हुआ है, आप उसे ज़रूर प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन ईजिली अवेलेबल हो जाए। Thank you.